बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो के अंदर जो शॉर्ट सी वीडियो होने वाली है तो उसमें आपको बताने वाला हूँ कि अब क्या प्रॉफ के लिए बिग कैटसिंग पढ़ना ज़रूरी है, क्या मिनी कैटसिंग पढ़ के पेपर आराम से कवर हो सकता है। तो इसका जवाब हाँ में भी है और ना में भी, भी है। अब जो पहले साल के जो पेपर्स आ रहे थे लाइक अनटिल 2018-2017, उसमें majority of the S C Qs, S C Qs की बात कर रहा हूँ, majority of the S C Qs ऐसे थे जो मिनी कैटसिंग से कवर हो जाते थे और आप इनको पास पेपर से देख भी सकते हो। 2018-2019 तक तो हम कह सकते थे, लेकिन जो 2020 वाला जो पेपर्स और इसके बाद जो रिसेंट पेपर्स आ रहे हैं वहाँ पर मिनी में से ज़्यादा एस सी क्यूज़ नहीं आ रहे और बिग से आ रहे होते हैं। ठीक है, तो पहली बात के अगर आप चाहते हो कि 10 में से आपके 9 एस सी क्यू कवर हो जाए, एटलीस्ट 8 या 9 एस सी क्यू कवर हो जाए तो मिनी कैटसिंग बेस्ट है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि 10 में से 10 एस सी क्यू पूरे हो जाए तब मिनी कैटसिंग इनफ नहीं होती। तो बिग कैटसिंग का मतलब है complete preparation of pharmacology, distinction या पोजीशन लेने के लिए बिग कैटसिंग पढ़ना ज़रूरी है। लेकिन जब आप बिग कैटसिंग को खोल के देखते हो, इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है जिसको रिटेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और स्टूडेंट को ऐसा लगता है जब भी वो पढ़ना शुरू करता है तो उसको ऐसा लगता है कि शायद इसको मैं पहली मरतबा पढ़ रहा हूँ, यह चीज़ मैंने कभी सुनी ही नहीं है। ओके, ठीक है, और अभी टाइम भी काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट है, मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट से मिनी कवर नहीं होती तो वो बिग की तरफ आना, बल्कि वो बिग के बारे में सोच भी नहीं सकते। लेकिन मैं उन स्टूडेंट की बात करने वाला हूँ जो मिनी के साथ थोड़ा सा बिग भी करना चाहते हैं, लेकिन टाइम थोड़ा सा शॉर्ट है। तो छोटी सी टिप्स देना चाहता हूँ, बिग कैटसिंग में से हर चीज़ आपने तैयार नहीं करनी, खासतौर पर जनरल फार्माकोलॉजी की कोई चीज़ आपने बिग कैटसिंग से तैयार नहीं करनी। बिग कैटसिंग से आपने जो चैप्टर करने हैं, अगर आपके पास टाइम है, ओके, और वो भी स्पेसिफिक चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, लाइक ऑटोनॉमिक का पहला चैप्टर छोड़ दो, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां ये कर लो अच्छे तरीके से। फिर इसके बाद सीवीएस में आ जाओ, सीवीएस में एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग कर लो, एरिथमिया कर लो और डायूरेटिक कर लो। स्मूथ मसल में सिर्फ सेरोटोनिन और हिस्टामिन वाला चैप्टर, बल्कि इसको भी ना करो, एस्थमा वाला थोड़ा सा कर लो। सीएनएस के अंदर सीडेटिव हिप्नोटिक है, एंटी सीजर है और यहाँ पर एंटी साइकोटिक और एंटी डिप्रेसेंट है। ड्रग्स यूज टू ट्रीट, इसमें से कोई भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यानी बिग से करने वाला। एंडोक्राइन में सिर्फ दो चैप्टर होते हैं, गोनेडल और पेनक्रियाटिक है, जबकि कीमोथेरापेटिक में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये पांच चैप्टर है जो आपने at least mini sorry big से करने हैं। और 52 चैप्टर के अंदर आपने सिर्फ एंटी प्रोटोजोल यानी एंटी प्रोटोजोल के अंदर एंटी अमीबिक और हम कह सकते हैं कि एंटी मलेरियल ड्रग, इसको अच्छे तरीके से तैयार कर लेना है। ठीक है, अब ये तो आपको मैंने चैप्टर्स बता दिया है, अब पूरा पूरा चैप्टर पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। सपोज एक चैप्टर के एग्जांपल देता हूँ, दे देता हूँ, for example anti hypertensive drugs है। इस चैप्टर के अंदर आपने देखना है कि पास में से क्या एस सी क्यू आया है और वो एस सी क्यू खासतौर पर जो मिनी से कवर नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल एस इनहिबिटर को डायबिटिक नेफ्रोपैथी वाले पेशेंट में क्यों देते हैं, तो इसका जवाब मिनी कैटसिंग में आपको मिलने वाला नहीं है, तो इसका जवाब आपको यहाँ से मिलेगा। ठीक है, ये मैंने पास्ट भी लिखा हुआ है।
ओके ठीक है? तो आप क्या करो, पास्ट खोलो यू क्यूज खोलो, उनको निशान लगाओ, उनके आंसर्स को हाईलाइट कर लो, जिस तरह मैंने किया हुआ है। और दूसरी चीज़, आप इनके समरीज को तैयार कर लो। अब स्टूडेंट पूछेंगे कि इसकी समरी और उसकी समरी में क्या फ़र्क है? ज़्यादातर जो 90 परसेंट चीज़ें वो कॉमन है, लेकिन 10 परसेंट चीज़ें ऐसी है जो कॉमन नहीं होती, यानी इसमें एक्स्ट्रा लिखी हुई है इसके बॉक्स समरी के अंदर। और एट लीस्ट जब लास्ट में आते हो चैप्टर खत्म होने के बाद तो इसके टेबल को सिर्फ एक नज़र मार लेना ड्रग्स पर कि कौन कौन से ड्रग बीटा के अंदर आती है, इनके सिर्फ नाम को तैयार कर लेना। तो अंदर से आपने पास्ट यू क्यूज है और कुछ इंपॉर्टेंट टेबल्स है वो तैयार कर लेना, like classification of hypertension, okay, इसके साथ रेजिस्टेंट हाइपरटेंशन है, ये टेबल्स तैयार कर लेना। जो वैल्यूज वाले टेबल है वो किसी काम के नहीं होते, लेकिन जो कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वाले टेबल है like mechanism of action of vasodilator, ये तो मिनी कैटसन के अंदर भी है। तो इस तरह से आपने तैयार करना है। ओके, तो ये आपको मैंने बता दिया है कि, कि बिग कैटसन को आपने किस तरह से हैंडल करना है। तो एक छोटी सी एक और चीज़ मैं बताने वाला हूँ कि majority of the student wait कर रहे होते हैं हमारी वीडियोस का। तो टू बी ऑनेस्ट मैं फार्माकोलॉजी में बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, टाइम बहुत शॉर्ट है, टाइम नहीं मिलता, वीडियो शूट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। पहले मेरे पास टाइम होता था तो मैं वीडियो बना लेता था, लेकिन अब वीडियो बनाने के लिए भी इतना खास टाइम नहीं होता, पूरा सेटअप करना पड़ता है, ठीक है। तो जो स्टूडेंट वीडियोस का वेट कर रहे होते हैं तो उनके लिए माजरत। और स्टैंड अप के ऊपर एक वीडियो पेंडिंग है, अभी तक मेरा मूड नहीं बन पा रहा, टाइम भी हम मैनेज नहीं कर पा रहा कि मैं किस वक्त वीडियो अपलोड करूँगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आज रात को एक या दो, यानी 2021 का और दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस का नहीं, 2020 का और 2019 का स्टैंड अप एटलीस्ट हम डिस्कस कर ले। बाकी फार्माकोलॉजी कीज के ऊपर हम ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। और अगर आप हाई यील्ड एमसीक्यूएस पॉइंट्स के ऊपर वीडियो देखना चाहते हो तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को आराम से देख लेना, अच्छे तरीके से देख लेना, ठीक है। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, थोड़ा सा भी कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।